नमस्कार, BOLE BHARAT देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अभिजीत। आज जिस तरह से बिहार के बेतिया में पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद के बेटे की दबंगई सामने आई, यह बिहार सरकार पर सवाल खड़ी करती है। बिहार सरकार के मंत्री के बेटे की इतनी दबंगई कि वो अपने पिता की गाड़ी को लेकर गांव में जो बच्चे खेत में खेल रहे होते हैं उनकी पिटाई कर देता है। और सिर्फ पिटाई ही नहीं करता है, जब लोग इसका विरोध करते हैं तो वो लोगों के सामने तमंचे लहराता है, राइफल दिखाता है और फायरिंग भी करता है। इसके बाद लोग और आक्रोशित हो जाते हैं। फिर बबलू को अपने साथियों के साथ वहां से भागना पड़ता है मंत्री की गाड़ी छोड़कर। इस मामले को लेकर काफी बवाल होता है, पुलिस पहुंचती है, लोग घंटों सड़क जाम करते हैं, लेकिन पुलिस के समझाने बुझाने के बाद लोग शांत तो हो जाते हैं, लेकिन माहौल अब भी गर्म है। हालांकि इसको लेकर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर लिया है। अब इसके बाद मंत्री नारायण प्रसाद का बयान आता है। उनका कहना है कि ग्रामीणों ने उनके बेटे की पिटाई कर दी और गंभीर स्थिति में वो अस्पताल में इलाजरत है।
तीन आदमी के मार कर, दो आदमी के मार कर माथा फोड़ दिया गया है।
नहीं, वो ये लोग नहीं पड़ा है। वो जो ईटा पत्थर चला रहा, ईटा पत्थर जो चला रहा था लोग, उसी से इन लोगों उन, इन लोगों को भी इंजरी हुआ और उन लोगों को भी इंजरी हुआ।
एक आदमी का हाथ भी टूट गया है।
उनको पता चला है कि उनके अपने परिवार की उनकी माँ जो थी बघेलू महतो के लड़का है, उसकी लड़की और लड़का को जो बात है, वो लोग ईटा जो पत्थर चला रहा था उसी पत्थर से लड़का को चोट लगी है, और जिसके वजह से ये लोग और भी उस पर तूफान होकर जितने भी लोग गए थे सभी को बहुत बुरी तरह से पीटा है लोग, लाठी से, डंडे से।
आपके लड़का द्वारा फायरिंग भी किया गया है।
नहीं, कोई फायरिंग हमारे लड़का द्वारा नहीं किया है, जो कहता है वो गलत है।
ग्रामीणों का आरोप है।
नहीं तो वो तो फायरिंग जो हमारे कहने का मतलब है कि वहाँ तो राइफलें छीन लिया लोग, आप रिवाल्वर छीन लिया, फायरिंग करने का सवाल कहाँ उठता है? फायरिंग करता तो उसके पास कोई सटता या जाता। आप लोग स्वयं पत्रकार हैं, मीडिया हैं, किसी से ज़बरदस्ती छीना जा रहा हो, वो फायरिंग करे तो निश्चित किसी को न किसी को तो लगना चाहिए। ये सब अफवाह फैलाया जा रहा है बदनाम करने के लिए।
लेकिन जो वीडियो हमारे पास में, जो वीडियो हम आपको दिखाने जा रहे हैं, उस वीडियो में साफ है कि किस तरह से मंत्री के बेटे राइफल लहरा रहे हैं, तमंचे लहरा रहे हैं। ये अधिकार इनको किसने दिया?
गोली मारेगा कहाँ गया गोली?
साला गोली मारेगा रे गोली मारेगा तू। साला वीडियो बन रहा तुम्हारा गोली मार तू। गोली मार। गोली मार तू। साला गोली मार। मार मार। मार मार मार।
क्या इनके पिता मंत्री हैं तो यह इस तरह सरेआम हथियार लहरा सकते हैं? क्या ये तमंचे लहरा सकते हैं, ग्रामीणों पर फायरिंग कर सकते हैं? बस छोटी सी बात इतनी सी थी कि जिनका खेत बगल में था, उनके बच्चे अपने खेत के पास ही बगल में खेल रहे थे, जहां मंत्री जी का भी बगीचा है। और इसको लेकर मंत्री जी के बेटे की दबंगई सामने आई कि वो बच्चों की पिटाई कर देते हैं और ना सिर्फ पिटाई करते हैं बल्कि तमंचा लहराकर ग्रामीणों में दहशत पैदा करने की कोशिश करते हैं और फायरिंग भी करते हैं, जिसके बाद ग्रामीण इन्हें खदेड़ कर भगा देता है। अब हम आपको बताएं कि जिन युवकों की युवकों की पिटाई मंत्री के पुत्र बबलू करते हैं, वो युवक कुशवाहा समाज से आते हैं और वो खेत भी उन्हीं का है। इसके बाद अब कुशवाहा समाज के लोगों में खासा आक्रोश है कि आखिर नीतीश कुमार के राज में ये बीजेपी के मंत्री के बेटे की दबंगई आखिर क्यों? अब लोग ये सवाल उठा रहे हैं, क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस पर एक्शन लेंगे? क्या जेडीयू के संसदीय दल के जो नेता हैं उपेंद्र कुशवाहा, क्या वो इस पर संज्ञान लेंगे? क्या बीजेपी इस पर संज्ञान लेगी और अपने मंत्री पर कार्रवाई करेगी? बड़ा सवाल है, क्योंकि मामला छोटा नहीं है। अगर कोई आम आदमी इस तरह से हथियार लहराता है, फायरिंग करता हो, तो फिर उस पर बड़ी कानूनी कार्रवाई होती है। लेकिन यह एक रसूखदार का बेटा है, एक बिहार सरकार के मंत्री का बेटा है, तो सवाल लाजमी है कि क्या इस पर कार्रवाई होगी? क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, क्या उपेंद्र कुशवाहा, क्या बीजेपी इस पर एक्शन में आएगी? क्या इस पर कोई ठोस कदम उठाएगी? क्या मंत्री पर कार्रवाई होगी? क्या मंत्री के बेटे जेल जाएंगे? बड़ा सवाल है और इस पर हमारी निगाहें लगातार बनी रहेगी कि इस खबर में आगे क्या अपडेट आता है, क्या कुछ पुलिसिया कार्रवाई होती है, क्या सरकार का रुख होता है, सरकार का क्या कदम होता है और बीजेपी इस पर क्या एक्शन लेती है। हमारी नजर बनी रहेगी और हम आपको लगातार इस पर अपडेट देते रहेंगे। बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए BOLE BHARAT। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर दें ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।